हेलो फ्रेंड्स वेलकम एक ड्रावर चानल विरिफुल ट्रेंड्स आज के इस वीडियो से आपको आइडिया मिल जागा फ्रिल और प्लीट्स आप किस तरह से डिफिर्ट डिफिर्ट स्टाइल्स में बलाउस या फिर क्रॉप टॉप में आप दे सकते हो आप नेक के पास भी यूज कर सकते हो और आप अपने स्टीफ के पास भी यूज कर सकते हो तो ये वीडियो आप लोग के लिए बहुत ही हल्पुल होने वाला है तो आप लोग इस वीडियो को पूरा एंड तक ज़रूर देखना और इसके प्मत करना नहीं तो हो सकते हैं कि जो डिजाइन्स आपको पसंद आने वाले हो आप उसे मिस्स कर दो आप इस तरह से नेट का फाप्रिक यूज़ करके आप different different styles में frill को अपने neck के पास दे सकते हो जिस तरह से आपको images में देखने को मिल रहा है और आप अपने blouse के back में भी इस तरह से frill designs दे सकते हो या फिर आप अपने sleeveless blouse में इस तरह से frill designs दे करके sleeves बना सकते हो और आप इस तरह से full sleeves में भी frill designs stitch करवा सकते हो और आप neck के पास इस तरह से frill designs दे सकते हो और आप इस तरह का 3 layer में भी frill designs दे सकते हो और आप इस तरह से neck and sleeves के पास जब दोगे frill design तो आप इस तरह से नीचे में भी दे सकते हो अपने blouse में अपने blouse को नाइस लुक देने के लिए और जादा तर फिरल डिजाइन्स आप बोटने के साथ ट्राइ कर सकते हो डिफरन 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 स्टाइल्स में और इस वीडियो में आपको सब भी तरह का फिरल डिजाइन्स का कलेक्शन्स देखने को आपको इनमेंसे जो भी डिजाइन्स पसंद आए आप उस इमज के स्कूरिंशॉट ले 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 आ और अपने टेलियर से दिखला करके आप इस तरह से डिजाइन्स अपने ब्लाउ से आफ इंपे क्रॉप्ट आप में दिलवा सकते हो और वीडियो पसंद आए तो प्ली आपको इस वीडियो से आइडिया मिल गया होगा अपने ब्लाउस को आपको किस तरह से स्टिच करवाना है तो आप लोग इस सब डिजाइन्स जरूर से ट्वाना है तो आप Qeina and Thank you friends for watching this video